नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में।
प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी, सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठी जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज ना लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी, अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी, अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी, सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठी जी, बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस वेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा ओंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज ना लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में।
प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी, सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में, गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठी जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा ओंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी, अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठी जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज ना लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में।
प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी, सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में, गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज ना लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी, अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी, अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज ना लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी, सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठी जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा ओंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी, अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में, गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आँखें चलो सेठी जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा, एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है।
और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस वेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं।
दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फिल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फिल्म तेलुगु फिल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप। संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज की तारीख 1970। देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में एन एस बेदी सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में गीत गोविंद गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, Kyonki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi अनुवाद एक सास भी कभी बहू थी 1970 की भारतीय हिंदी फ़िल्म है, जिसमें संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश और जगदीप सहित अन्य कलाकार हैं। यह सास और बहू के बीच के रिश्ते से संबंधित है। यह फ़िल्म तेलुगु फ़िल्म अथा उंकिंती कोडाले की रीमेक थी। निर्देशक बी मधुसूदन राय द्वारा लिखित राजेंद्र कृष्णा एन एस बेदी, कहानी बरमपुरम कोलाडी द्वारा उत्पादित सी एस कुमार, बासु मेनन, अभिनीत संजय खान, लीना चंदावरकर, ओम प्रकाश, शशिकला, ललिता पवार, जगदीप, संगीत दिया है आर डी बर्मन। रिलीज़ की तारीख 1970, देश भारत, भाषा हिंदी। कथानक रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। रंगपुर की विधवा भागवती की बेटी सुंदर साधना को प्यार हो जाता है और वह हरिपुर के दीपक चौधरी से शादी कर लेती है, जो अपने पिता मोतीलाल के साथ रहता है। और माँ माया यहीं पर उसे अपने उसे पता चलेगा कि उसकी माँ उसे माया के साथ दुर्व्यवहार करने और उसे बाहर निकालने की अपेक्षा करती है, जबकि भागवती स्वयं अपनी बहू लाजवंती को दहेज न लाने के लिए प्रताड़ित करती है और अपने विनम्र पुत्र कन्हैया को उसके साथ अंतरंग होने से रोकती है। साधना यह भी पता लगाएगी कि मोतीलाल और माया एक दूसरे से सीधे बातचीत क्यों नहीं करते हैं और माया अपनी हवेली के मुख्य लिविंग रूम में एक फ़ोटो रहित फ्रेम क्यों रखती है। ढालना संजय दिलीप दीपू के रूप में, एम चौधरी संजय के रूप में, साधना डी चौधरी के रूप में, लीना चंदावरकर मोतीलाल चौधरी के रूप में, ओम प्रकाश जगदीप कन्हैया के रूप में, भागवती के रूप में ललिता पवार, माया एम चौधरी के रूप में शशिकला अनुपमा अभिनेत्री फ्लोरिडा उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी अनुपमा लाजवंती लाजो के रूप में, चमनलाल के रूप में मनमोहन कृष्ण मनमोहन कृष्ण के रूप में, प्रतिमा देवी, हिंदी अभिनेत्री प्रतिमा देवी लक्ष्मी चौधरी के रूप में, शेख कराम के रूप में, एन एस बेदी, सुंदर अभिनेता सुंदर गोविंद के रूप में, सुंदर के रूप में, गीत गोविंद, गीत संगीत साउंड ट्रैक की रचना आर डी बर्मन ने की थी। गाना नंबर एक, सुनो जी तुम, इस गाने को सुमन कल्याणपुर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, खोल के आंखें चलो सेठ जी बदल गया है ज़माना, इस गाने के गायकार मोहम्मद रफ़ी हैं। गाना नंबर तीन, ले लो चूड़ियाँ, इस गाने को लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, दुख सुख तेरे मेरे तेरे हवाले हो मेरे घनश्याम, इस गाने के गायकार लता मंगेशकर हैं। गाना नंबर पाँच, एक बोतल हो बगल में और हाथ में एक जाम, इस गाने के गायकार किशोर कुमार हैं। गाना नंबर छः, सुनो रे साधु ये संसारम, इस गाने के गायकार मन्ना डे हैं। गाना नंबर सात, राम कहे माई इतनी जवान हो गई, इस गाने के गायकार आशा भोसले और उषा मंगेशकर हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।